रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है मानि ये एक ही काम सबसे ज़्यादा करेगा कि आपकी कबजियत मिटा देगा कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा 40 साल पुरानी भी मिटा देगा तो सब तरह के जूस, दूद, दही, छाच, ये सब वात नाशक चीज़ें हमारे घरों में हैं अब आखरी चीज, आखरी चीज भागवर्टी जी कहते हैं कि वात नाशक, पित नाशक और कफ नाशक ऐसी चीज़ें दुनिया में एक साथ मिलें हैं, बहुत रेर, बहुत रेर वो कहते हैं कि बहुत चीज़ें दुनिया में हैं, कोई वात का नाशक करेगा, कोई पित का, कोई कफ का लेकिन कोई ऐसी चीज़ें भी अपने रसोई में हैं, जो तीनों को नाशक कर सकते हैं उन में से नमबर एक है आवला फिर दूसरा है हरडे और तीसरा है बहेडा और तीनों मिलाके बनता है त्रिफला ये जो त्रिफला है ना बाग बट्टी जी इसकी इतनी बढ़ाई करते हैं इतनी प्रशंसा उन्होंने लिखी है कि खाली त्रिफला पर ही उनके 120 से ज्यादा सूथ रहे 120 से ज्यादा अकेले त्रिफला पर त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को ऐसे खाओ त्रिफला को 120 से ज्यादा सूथ रहे अकेले त्रिफला पर और वो ये कहते हैं कि ये जो त्रिफला है इसमें सबसे अच्छा फल आवला फिर बहेडा फिर हरडे ये सबसे दुनिया में अद्बुचीज है लेकिन इसकी मात्रा के बारे में उन्होंने जो कहा है वो ध्यान रखिए ज्यादातर लोग त्रिफला इस्तेमाल करते हैं करिए बहुत अच्छा है लेकिन मात्रा ध्यान रखिए हम क्या करते हैं कि हर बहेडा आवला तीनों बराबर मात्रा में मिलाके त्रिफला बनाते हैं वो कहते हैं कि ये उतना उप्योगी नहीं है और हमने करके भी देखा वो कहते हैं कि त्रिफला सबसे अच्छा होता है एक, दो, तीन की अनुपात में पहला है हर, हरडे एक अनुपात, दूसरा है बहेडा, दो अनुपात, और तीसरा है आवला, तीन अनुपात, अब इसको मात्रा में कहूँ, अगर त्रिफला बनाना है तो हरडे लेना 100 ग्राम बहेडा लेना 200 ग्राम और आवला लेना 300 ग्राम तो ये 100, 200, 300 ग्राम की मात्रा में आप जो त्रिफला चून तयार करेंगे वो कहते हैं ये अदभुत है वात, पित, कफ, तीनों का नाश करता है तीनों का अब वात, पित, कफ, तीनों से आप अगर ग्रसित हैं तो आप त्रिफला जरूर लीजे कैसे लाएं त्रिफला लेने के दो नियम बताए उनोंने एक रात को और एक सवेरे सवेरे का नियम उनका ये है कि सवेरे सवेरे अगर त्रिफला खाएं तो गुड के साथ नहीं तो शहद के साथ गुड या शहद वैसे ही आप पह कर लीजे जैन है तो गुड अजैन है तो शहद तो सवेरे का त्रिफला खाएं तो गुड या शहद के साथ रात का त्रिफला खाएं तो दूद के साथ या गरम पानी के साथ त्रिफला तो एक ही है ना सवेरे भी त्रिफला ही खा रहा है रात को भी लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं असर अलग-अलग है दोनों के रात को जो आप त्रिफला खाएंगे दूद के साथ या गरμ पानी के साथ तो ये त션फला रेचक है रेचक शब जोनों ने इस्टेवाल रेचक माने पेट को साफ करने वाला बड़ी आथ की सफाई करने वाला शरीर के सब अंगों की सफाई करने वाला जाडू लगाने वाला जो व्यक्ति वो रेचक तो कहते हैं रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है माने ये एक ही काम सबसे जादा करेगा कि आपकी कबजियत मिटा देगा कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा चालिस साल पुरानी भी मिटा देगा रात को और जो दिन को त्रिफला खाया सवेरे गुड के साथ तो वो कहते हैं ये पोशक है एक शब्द है रेचक और एक है पोशक पोशक माने शरीर को जो कुछ चाहिए विटेमिन सी चाहिए विटेमिन ए चाहिए विटेमिन डी चाहिए या विटेमिन के चाहिए या कोई विटेमिन चाहिए या हमें माइक्रो न्यूट्रेंट चाहिए शरीर को कैलशियम चाहिए आईरन चाहिए वगरा वगरा तो शरीर को अगर पोशकता चाहिए तो त्रिफला सवेरे खाना और शरीर में आप मानते हैं कि हमारी कबजियत ठीक करने के लिए तो त्रिफला रात को खाना दोनों समय के त्रिफले में बिल्कुल अलग तरह के परिणाम आते हैं तो जो कहें हम तो सुस्थ हैं जी तो सबेरे इत्रिफला खाओ सुस्थ हैं तो और जो कुछ बीमारियां है आपको तो रात को खाओ